आज अंतर राचे योग दिवस पर चंडिगर के सेक्रटीस मिस्ति योग दिव्या मंदिर में एक वेवय योग शेवर का आयोजन किया गया इस मंदिर के प्रधान योगाचार्य शिरी नेगी जी द्वारा बड़े ही सुंदर ढंक से सालिफ प्रोग्राम को संचालिप किया ग नेगी जी पहले तो अंतर राचे योग दिवस की आपको बहुत बहुत शुब गाम रहे हैं और सर मैं आपको बहुत एक लंबे अर्शे से जानता हूं मेरे ख्याल से आपने आप सारा जीवन और सारी जवानी चंडिगर को योग सिखाने के लिए दे दी तो इसमें आप कै कैसा अनुभव करते हैं से अनुभव तो योग का अच्छा ही है क्योंकि अच्छा नहीं होता तो मैं इतने देर पता नहीं ठीकता है नहीं ठीकता नहीं योग का अनुभव तो आपका अच्छा है इसलिए आपने अपनाया हुए मैं यह कह रहा था कि जब कोई रोगी आप से ठीक होकर जाता है, तो नैटी उस वक्त आपकी जो अंदर की भावना हैं, वो क्या आपको कहती है, क्या आपकी आत्मा क्या कहती है, कैसा हमें शूस करते हैं? तो झाल Almighty, कि गुरू ने हम्हें हεται ग्रूस होता है। कि हम एक घान दिया होगा है, जो बिनाधवाई के लोगों को हम ही तर्पाते हैं। ऐसे बिनाधवाई के लोगों को कम जगे हैं जो बिनाधवाई काplays बिनाधवाई के लाज करते हैं। प्रणाइम या पंष्कर्म के द्वारा लोगों का इलाज कर लेते हैं। और ऐसे इसे सीरियस लोग आते हैं। जिनका इलाज हमें भी लगटा कि बहुत मुछ कल है, पर प्रभु किलपासे वह आराम से जी लाज हो जाते हैं। को आपरेशन से बचा देते हैं कई नाग के लिए आते हैं कई टेश्माट आने के लिए आते हैं कई गुटने बदने के लिए ऐसे लोग डोक्तर ने बोड़ा वे बुटने बंदो यहां आके वो ठीक हो जाते हैं तो फिर अच्छा तो बटता ही है तो सर आज के इस पूरण दिन के ऊपर चंडिगढवासियों के लिए को संदेश है कि योग एक दिन करने के विश्या नहीं है सिर्फ कई लोग ऐसे योगा डे के दिन तो आ जाते हैं उसके बाद आते नहीं मैं चंडिगढवासियों चंडिगढद मोहाली पंजिकला जो भी ट्राइशिटी कि योग को अपने डेली जीवन में अपना है ये श्रीरिक स्वास्तिया मासिक तनौ से बचा देता है बीमारियों के इलावा योग करने से आदमी चुस्त रहता है खाने पाचन क्रिया ठेक रहता है और अपने काम करने में भी पुशलता आ जाते योग करने से इलाज ही नह हर कार्य में इसमें सबलता है अगर आपने प्राप्त करना है जीवन में तो योग को अपनाना है